Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में घड़ी के क्वेश्चन हैं और घड़ी के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दर्पण वाले, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल, एक घड़ी में आठ बजकर बीस मिनट हो रहा है तो दर्पण में इसका प्रतिबिंब क्या दिखाई देगा? ठीक है, दर्पण में यानी कि शीशे में क्या दिखाई देगा? अब देखो सीधी सीधी बात है, यहां पे इस तरीके का सवाल बार बार आएगा एग्जाम में, तो आपको मैं सबसे आसान तरीका बता रहा हूं कि ऐसा क्वेश्चन कभी भी रहे तो आप उसे क्या करोगे, 12 बजे में से माइनस करोगे। अगर पूरा पूरा टाइम है तो 12 बजे में से माइनस करेंगे, अगर पूरा पूरा टाइम नहीं है तो ग्यारह बजकर साठ मिनट में से माइनस करोगे। मतलब ये है, अब जैसे यहां पे मिनट में टाइम दे रखा है तो ग्यारह बजकर साठ मिनट का मतलब क्या है, 12 घंटे होते हैं, 12 ही बजते हैं, 12 घंटा यहां पे सीधा सीधा है, तो सीधा सीधा टाइम होगा, जैसे 8 बज रहे हैं या 9 बज रहे हैं तो इसे 12 में से माइनस करोगे। अगर कुछ मिनट दी गई है तो उसे ग्यारह बज के साठ मिनट में से माइनस करोगे आप, ठीक है। चलिए यहां पे आठ बजकर बीस मिनट हो रहा है, आठ बजकर बीस मिनट हो रहा है, तो ये मिनट वाला है ना, तो इसको ग्यारह बज के साठ मिनट में से आप माइनस करोगे, ग्यारह बज के साठ मिनट में से आप इसको माइनस करोगे और आपका आंसर आ जाएगा। देखो 60 में से 20 जाएगा तो सीधा सीधा 40 बचेगा, और 11 में से 8 जाएगा तो सीधा सीधा 3 बचेगा। तो दर्पण में जो इसका प्रतिबिंब दिखाई देगा वो तीन बजकर चालीस मिनट होगा। ये है आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब, तीन बजकर चालीस मिनट, बी ऑप्शन हो गया आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। क्लियर हो गया ना सभी को? चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, एक घड़ी में 10 बज रहा है तो दर्पण में इसका प्रतिबिंब क्या दिखाई देगा? देखो मैंने आपको क्या बताया था कि एक तो हम माइनस करेंगे पूरे 12 में से, 12 बज रहे हैं, और मिनट अगर दे रखी है तो ग्यारह बजकर साठ मिनट में से हम उसको माइनस करेंगे। लेकिन हमारे पास यहां जो टाइम दे रखा है वो दे रखा है 10 बजे का, पूरा पूरा टाइम 10 बजे का, कोई भी मिनट नहीं है, कोई भी मिनट नहीं है ना, तो सीधा सीधा 12 बजे में से इसको माइनस कर दो, सीधा सीधा 12 बजे में से माइनस कर दो, ठीक है, 12 बजे में से माइनस कर दो तो 12 में से 10 जाएगा तो 2 बजेगा सीधा सीधा। ये आपका आंसर हो गया। बताइए कोई भी बच्चा ऐसा हो जो इन सवालों को नहीं कर पाएगा? अब मुझे मालूम है आपके दिमाग में एक कंफ्यूजन है, वो कंफ्यूजन क्या है वो भी क्लियर हो जाएगा, वो कंफ्यूजन क्या है वो भी नेक्स्ट क्वेश्चन में क्लियर हो जाएगा। मुझे मालूम है आपके दिमाग में क्या कंफ्यूजन चल रहा है। चलिए अब देखते हैं आगे। अगला प्रश्न है, एक घड़ी में दो बजकर बीस मिनट हो रहा है तो इसका जल प्रतिबिंब क्या होगा? मैंने बोला था ना कि आपके दिमाग में जो कंफ्यूजन है वो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्लियर हो जाएगा, क्योंकि आपने पहले क्या देखा, आपने देखा दर्पण, आप सीख चुके हैं दर्पण। अगर दर्पण वाला है तो उसे आप क्या करोगे, या तो 12 बजे में से माइनस करोगे या फिर ग्यारह बजकर साठ मिनट में से माइनस करोगे, अगर दर्पण वाला प्रश्न है तो।
लेकिन अब प्रश्न क्या आ गया, अब आ गया जल प्रतिबिंब वाला। अब जल प्रतिबिंब वाला क्वेश्चन आ गया है, तो जल प्रतिबिंब के लिए मैं आपको अच्छे से क्लियर करा दूंगा, यहां पे पूरा वीडियो देख लीजिए आप। चलिए प्रश्न में क्या बोला है, दो बजकर बीस मिनट हो रहा है। कितना हो रहा है, दो बजकर बीस मिनट हो रहा है। क्या करेंगे भाई, दो बजकर बीस मिनट हो रहा है, क्या करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो हम समझाएंगे आपको जल प्रतिबिंब में क्या करना है। या तो आप छह बजकर तीस मिनट में से माइनस करेंगे, या फिर अठारह बजकर तीस मिनट में से आप इसको माइनस करोगे, ठीक है। अगर इससे ऊपर टाइम जाता है तो उसे आप तेईस बजकर साठ मिनट में से माइनस करोगे, या फिर चौबीस घंटे में से माइनस करोगे सीधा सीधा, ठीक है। अगर सीधा सीधा टाइम है तो चौबीस घंटे में से, अगर मिनट में दे रखा है तो तेईस घंटे साठ मिनट में से। लेकिन जब तक जब तक टाइम छह से नीचे है तो इसमें से माइनस करना है, ठीक है। अठारह से नीचे है तो इसमें से माइनस करना है, इससे ऊपर जाएगा तब इसमें से करना है। चलो दो बजकर बीस मिनट हो रहा है ना, तो छह बजकर तीस मिनट में से ये माइनस हो जाएगा, छह बजकर तीस मिनट में से माइनस हो जाएगा, तो तीस में से बीस जाएगा दस बचेगा, और छह में से दो जाएगा चार बचेगा। आंसर आ गया चार बजकर दस मिनट का, जो कि पहले ही ऑप्शन है। अगर इससे ऊपर हो, छह से ऊपर हो, अठारह के नीचे हो तो इसमें से माइनस कर देना, अठारह से ऊपर हो तो फिर इसमें से माइनस होगा। सवाल क्लियर है ना? चलो अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, एक घड़ी में बारह बजकर बीस मिनट हो रहा है तो इसका जल प्रतिबिंब क्या होगा? अब देखो छह से ऊपर है, पहले मैंने आपको क्या बताया कि आप छह बजकर तीस मिनट में से माइनस करेंगे, अगर इससे ऊपर है टाइम तो अठारह बजकर तीस मिनट में से माइनस करेंगे, यही तो बताया मैंने, ठीक है। अब देखो छह से ऊपर है ना तो इसमें से माइनस करेंगे आप, ये बात क्लियर हो गई। चलो बारह बजकर बीस मिनट हो रहा है, बारह बजकर बीस मिनट हो रहा है तो इसमें से माइनस करेंगे, यानी कि अठारह बजकर तीस मिनट में से आप इसको माइनस कर दीजिए, माइनस कर दो। तीस में से दस जाए, बीस जाएगा तो दस बचेगा, और अठारह में से बारह जाएगा तो छह बचेगा। तो जो समय रहेगा ना जल प्रतिबिंब में जो समय दिखाएगा वो छह बजकर दस मिनट का दिखाएगा, जो कि हमारे पहले ऑप्शन में है। क्लियर है ना? और इससे ऊपर अगर टाइम रहे तो मिनट में रहे तो तेईस बजकर साठ में से माइनस करेंगे, और सीधा सीधा घंटे में रहे तो चौबीस घंटे में से सीधा सीधा माइनस करेंगे। बात क्लियर है ना? चलिए अब देखते हैं आगे। अगला प्रश्न है, एक घड़ी एक बजे एक बार, दो बजे दो बार, तीन बजे तीन बार बजती है तो चौबीस घंटे में कितनी बार बजेगी? भाई घड़ी में बारह घंटे ही होते हैं, सबसे जरूरी बात तो यह है कि घड़ी में बारह घंटे होते हैं, ठीक है।
तो चलिए 24 घंटे में पूछा ना, तो सबसे पहले हमें 12 घंटे का निकालना होगा, क्योंकि एक घंटे में एक बार, दो घंटे में दो बार, ऐसे 10 घंटे में 10 बार, 11 घंटे में 11 बार, 12 घंटे में 12 बार बजेगी। 12 से ऊपर टाइम नहीं होता कि 13 घंटे में 13 बार, 14 घंटे में 14 बार, ऐसे तो नहीं बज सकती ना, 12 घंटे तक ही बजेगी वो। 12 के बाद फिर से एक से रिपीट होगी 12 तक। क्लियर कह रहा हूं। तो चलिए एक घंटे में एक बार, दो घंटे में दो बार, तीन घंटे में तीन बार, चार घंटे में चार बार, ऐसे ही 12 घंटे में 12 बार बजेगी। चलिए इसमें अंतर देखो, एक और दो में एक का अंतर, दो और तीन में एक का, तीन और चार में एक का अंतर जब समान चलता है तो तरीका है first plus last, first plus last divide by two, और जितनी संख्या उतने से गुना, तो एक से लेकर बारह तक बारह संख्या है ना, तो बारह से गुना, एक और बारह मिलकर के तेरह हो गया, डिवाइड में दो गुने बारह, दो से बारह को हटा दूंगा छह बार में, तेरह का पे छह से कर दो अठहत्तर, यानी कि बारह घंटे में, बारह घंटे में कितनी बार बजेगी वो, अठहत्तर बार। बारह घंटे में कितनी बार बजेगी वो, अठहत्तर बार। तो फिर से बारह घंटे में वो अठहत्तर बार बजेगी, तो बारह घंटे बारह घंटे चौबीस घंटे हो गए ना, तो पहले बारह घंटे में अठहत्तर बार, फिर दूसरे बारह घंटे में भी अठहत्तर बार, तो इनको जोड़ लो, चौबीस घंटे में कितनी बार बजेगी पता लग जाएगा। आठ और आठ सोलह कैरी का वन, सात और सात चौदह कैरी का वन पंद्रह, यानी कि एक सौ छप्पन बार बजेगी। बी ऑप्शन हो जाएगा सवाल का सही आंसर। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, एक घड़ी सात बार बजने में अठारह सेकंड का समय लेती है। सात बार बजने में अठारह सेकंड का समय लेती है एक घड़ी, ठीक है। तो चौदह बार बजने में कितना समय लेगी, चौदह बार बजने में कितना समय लेगी ये बताना है। तो इसको करने का जो मैं लॉजिक बता रहा हूं ना, बहुत ध्यान से देखिएगा। अगर मैं इस सात से एक कम कर दूं तो संख्या कितनी हो जाएगी, छह, छह हो जाएगी ना। और इस सात की पावर अगर मैं तीन कर देता हूं, सात से एक कम किया, सात की पावर तीन किया, तो जो एक कम किया है इसका और इसका अगर आप मल्टीप्लाई कर दो तो छह त्रिक का अठारह सेकंड हो गया। इस तरीके से ये समय निकलता है। बिल्कुल उसी तरीके से यहां पे भी एक कम कर दो तो चौदह से एक कम कर दूंगा तेरह हो जाएगा, और इसकी पावर तीन कर दूंगा, और बिल्कुल सेम ऐसे ही मल्टीप्लाई में कर दूंगा तो तेरह त्रिक का समय हो जाएगा उनतालीस सेकंड का। सवाल खत्म हो गया भाई, समझना है केवल, कुछ नहीं है। उनतालीस सेकंड पहला ऑप्शन हो जाएगा सही जवाब। तो इस प्रश्न को आप कभी छोड़ना मत, बहुत बच्चे एग्जाम में छोड़ देते हैं इसे, अब आप मत छोड़ देना। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, चार एवं पांच बजे के बीच घड़ी की दोनों सुइयां कब आपस में मिलेंगी? चार और पांच बजे के बीच। इस प्रश्न को सीखने के लिए मैं आपको बता रहा हूं कि जो पहले वाला टाइम है वो लेना है, आपने वो ले लिया। मल्टीप्लाई हमेशा पांच से ही करना है, ये मैंने इसका पांच से मल्टीप्लाई नहीं करवा रहा, इसलिए नहीं करवा रहा कि चार और पांच से पूछा इसलिए नहीं। पहली वाली संख्या लेना है, हमेशा इस क्वेश्चन में पांच से ही मल्टीप्लाई करना है हमेशा, ठीक है, ये बात क्लियर होनी चाहिए। तो चलिए यहां पे क्या करेंगे, पांच से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो चार पंजे बीस हो जाएगा, बीस हो गया ना। डिवाइड हमेशा ग्यारह से करना है, मतलब पांच से मल्टीप्लाई पहली संख्या में और डिवाइड हमेशा ग्यारह से ही कर देना है आपको, ये बात हमेशा याद रखना। चलो अब मैं ग्यारह से बीस में जब डिवाइड दूंगा ना तो ग्यारह एक कम ग्यारह कटेगा और नौ बचेगा, नौ ऊपर बटे में ग्यारह, ठीक है। अब सबसे जरूरी बात क्या है, सबसे जरूरी बात, दोनों सुइयां कब आपस में मिलेंगी, तो जो पहले वाला टाइम है ना इसी टाइम से मिलेंगी, पहले वाले टाइम से आपस में, ठीक है। पहले वाला टाइम चार रखना है, बीस में जोड़ देना एक को तो इक्कीस हो जाएगा, ऊपर नौ है बटे में ग्यारह। ये आपके सवाल का आंसर है। नहीं समझ में आया ना, एक बार मैं इसे फिर से समझाऊंगा। जो पहले वाला टाइम है उसका मल्टीप्लाई हमेशा पांच से कर देना है, मल्टीप्लाई पांच से कर देना है और ग्यारह से हमेशा डिवाइड। जो मल्टीप्लाई आया है उसमें हमेशा ग्यारह से डिवाइड। जब आप ग्यारह से डिवाइड कर दोगे एक बार में जाएगा, नौ बचेगा ऊपर, ग्यारह से नीचे, ठीक है। पहले वाले टाइम से मिलेगी सुई हमेशा, पहले वाला टाइम लिख लो चार, बीस में जोड़ देना इस एक को तो इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस पूर्णांक नौ बट्टे ग्यारह। समझ में आया ना। एक और क्वेश्चन है सेम ऐसा, जिससे कि सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, आप अपने आप कर दोगे। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, तीन एवं चार बजे के बीच घड़ी की दोनों सुइयां कब आपस में मिलेंगी। मैंने क्या बोला, पहले वाला टाइम लेना और मल्टीप्लाई हमेशा पांच से कर देना, ठीक है। तो तीन पंजे पंद्रह और डिवाइड हमेशा ग्यारह से करना, तो ग्यारह से डिवाइड करूंगा, ग्यारह एकम ग्यारह, चार बचेगा, चार ऊपर बटे में ग्यारह, सही है ना। पहले वाले टाइम से मिलेंगी ना घड़ी की सुइयां, तो पहले वाला टाइम लिख दो, पंद्रह में एक जोड़ दो सोलह, और ऊपर वाला टाइम ऊपर नीचे वाला नीचे। ऐसे ही तो क्या था हमने पिछले क्वेश्चन। अब जिस जिसको थोड़ा सा भी डाउट होगा ना तो वो अब समझ में आ गया होगा। तीन बजकर सोलह, देखो किसमें, तीन बजकर सोलह इसमें भी, तीन बजकर सोलह इसमें भी, चार बट्टे ग्यारह, चार बट्टे ग्यारह, मतलब बी ऑप्शन हो गया सही जवाब। समझ में आ गया ना सभी को। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक एवं दो बजे के बीच घड़ी की दोनों सुइयां कब आपस में मिलेंगी। ये क्वेश्चन सिखाना बहुत जरूरी था आपके लिए। अभी जो सीखते हुए आ रहे हैं वही तो है। पहले वाला टाइम लेना एक, मल्टीप्लाई हमेशा पांच से कर देना, तो एक का पांच से करेंगे पांच, और डिवाइड हमेशा ग्यारह से कर देना, यही तो मैंने आपको बताया है। अब ग्यारह से फिर इसमें मैं डिवाइड दूंगा तो डिवाइड जाएगा ही नहीं, पिछले दो क्वेश्चन हमने ऐसे देखे जिसमें डिवाइड जा रहा था एक बार, लेकिन यहां तो डिवाइड ही नहीं जा रहा। जा रहा है क्या डिवाइड? डिवाइड नहीं जा रहा। जब डिवाइड नहीं जा रहा तो मैंने क्या बताया, पहले वाले टाइम से घड़ी की सुई मिलेगी आपस में, पहले वाले टाइम से, पहले वाला टाइम एक है। तो हम क्या करते थे, एक बार जो समय चला जाता था ना यहाँ पे, उसका और ये वाली संख्या को हम जोड़ दिया करते थे, है ना। तो यहां पे कोई संख्या है क्या? नहीं है। जब कोई संख्या नहीं है तो मैं इस पांच को ही यहां लिख दूंगा, लिख दूंगा मैं क्या करूंगा, इस पांच को यहां लिख दूंगा और ये पांच बट्टे ग्यारह यहां पे हो जाएगा, ठीक है। तो पांच पूर्णांक पांच बट्टे ग्यारह, यहां इससे इस संख्या में जब मैं डिवाइड देता हूं, एक बार चला जाएगा तो एक बार लिखूंगा, दो बार चला जाएगा तो दो बार, लेकिन यहां डिवाइड देने के लिए कुछ नहीं है। जब कुछ नहीं है तो इस संख्या को ही मैं यहां लिख लूंगा, है ना। अगर कोई संख्या जब होती है तो उसको मैं यहां जोड़ लेता हूं ना, पांच में ये वाली संख्या जोड़ लूंगा, फिर इस संख्या को लिखूंगा। लेकिन जब डिवाइड देने के लिए कुछ है ही नहीं, डिवाइड जाएगा ही नहीं, तो इसी पांच को यहां लिख देना है और पांच बट्टे ग्यारह लिख देना, बस ये आपका आंसर हो गया। किस ऑप्शन में चेक कर लो, डी ऑप्शन में।